अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel nice health and beauty. तो आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसा primer शेयर करने वाली हूँ जो कि आपकी स्किन के ऊपर बेस को इवनली सेट करेगा और long lasting बनाएगा। तो अगर आप मेरे channel nice health and beauty पे न्यू हैं और फर्स्ट टाइम पे मेरे चैनल पे आए हैं तो जल्दी से जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, पास में आए बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि लेटेस्ट मैं वीडियोस अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे यूज़ करेंगे aloe vera gel. Aloe vera gel जो है आप किसी भी कंपनी का यूज़ कर सकते हैं। तो ये मेरे पास एक एलोवेरा जेल है और ये एलोवेरा जेल जो है ये आपकी स्किन को स्मूथ बनाता है और आपकी बेस जो है उसको अच्छे से स्टक करता है। और एक इस तरह का भी एलोवेरा जेल मिलता है आपके पास, जो भी हो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। विटामिन ई ऑयल जो है हम इसमें यूज़ करेंगे। विटामिन ई ऑयल आपकी स्किन को नरिशिंग रखता है। अब हम बनाएंगे primer. तो primer बनाने के लिए हमें चाहिए एक बाउल और मैं इस तरह के एलोवेरा जेल यूज़ कर रही हूँ। आप दूसरे वाला या कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आप इसमें fresh aloe vera gel use नहीं कर सकते। तो टू टेबल स्पून मैं बना रही हूँ। अगर आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं, ज़्यादा क्वांटिटी में बना के आप इसको फ्रीज़ करके रख सकते हैं या आप वैसे भी रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है, इसीलिए आप इसे यूज़ कर सकते हैं। टू टेबल स्पून मैं इसमें ऐड करूँगी। ये छोटा स्पून जो है ये मैं बना रही हूँ दो दिन के लिए, तीन दिन के लिए कि इजीली हम ईद पे इसको लगा सकें। उसके बाद फिर आराम से मैं इसको फ्रेश बना लूँगी। टू टेबल स्पून मैंने इसके अंदर एलोवेरा जेल ऐड की है। तो अब मैं इसमें ऐड करूँगी विटामिन ई ऑयल कैप्सूल। तो अगर आपके पास कैप्सूल्स हैं तो आपने एक इसमें ऐड करना है, टू टेबल स्पून में एक ऐड करना है। अगर कैप्सूल नहीं है तो आपने फ्यू ड्रॉप्स मीन्स के आपने फाइव ड्रॉप्स जो हैं आपने टू टेबल स्पून में ऐड करने हैं। इस क्वांटिटी से आप बना के आप यूज़ करें तो आपको बहुत ज़्यादा महंगे महंगे से primer जो हैं मार्केट से बाय करके इसको अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये primer जो है ये आपकी स्किन को बहुत जल्द सॉफ्ट स्मूथ भी बनाता है और long lasting बेस रखता है आपकी। तो इस विटामिन ई ऑयल जो है इसको हमने अच्छे से मिक्स करना है आप एलोवेरा जेल में, ताकि ये एक यकजान हो जाए और आपकी स्किन के ऊपर एक primer का काम करे। तो फ्रेंड्स, जिस तरह से हम मार्केट से primer लेते हैं तो ये primer सेम उसी तरह के मैं इसको अप्लाई करके आपको दिखा रही हूँ। आप अपनी स्किन के ऊपर इसको थोड़ी सी क्वांटिटी लेकर अच्छे से अप्लाई कर लीजिएगा। तो एलोवेरा जेल जो है ये आपके पोर्स को फिलअप कर देगा और जो विटामिन ई ऑयल है ये आपकी स्किन को नरिशिंग रखेगा और बेस अच्छे से स्टक हो जाएगी। इसको आप फाइव मिनट के लिए छोड़ दीजिएगा, उसके बाद आपकी स्किन के अंदर ये इजी एब्जॉर्व हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये अच्छे से मेरी स्किन के अंदर एब्जॉर्व हो गया है और बिल्कुल भी वाटरी नहीं रहा। इसके ऊपर आराम से आप अपनी बेस जो है अप्लाई कर सकते हैं। ये आपकी बेस को long lasting बनाएगा और आपकी स्किन को फ्रेश रखेगा। तो गाइज़ ये थी आज की वीडियो। अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे channel nice health and beauty को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर थोड़ी सी भी हेल्पफुल वीडियो लगे तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।